नमस्कार, मैं मानसी कोटियाल और आप देख रहे हैं Hind Bharat News. Coronavirus का कहर पूरे वर्ल्ड में बहुत तेजी से फैल चुका है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में अब तक एक मौत हो चुकी है और पूरे भारत में अब तक कोरोना वायरस से दो मौतें हो चुकी हैं। तो वहीं अगर इटली की बात करें तो सिर्फ 24 घंटे में, जी हां सिर्फ 24 घंटे में वहां पर 250 मौतें हो चुकी हैं। WHO ने कोरोना वायरस को महामारी तक घोषित कर दिया है। इन मौतों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये वायरस कितना भयंकर है और आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आइए नजर डालते हैं हमारी इस पूरी रिपोर्ट पर।
दिल्ली में कोरोना वायरस से पहली मौत सामने आई है। यहाँ के आरएमएल अस्पताल में शुक्रवार को अड़सठ साल की महिला की मौत हो गई। भारत में अब तक कुल दो लोगों की मौत हो चुकी है। आंकड़ों के मुताबिक भारत में कोरोना के कुल पिचासी पीड़ित हैं। इलाज के बाद 10 की हालत सुधरी है और अभी भी तिहत्तर लोगों के कोरोना पीड़ित होने की पुष्टि की गई है। वहीं अगर हम बात करें मास्क और सैनिटाइजर के बढ़ते हुए दामों की, तो सरकार ने इस पर एक्शन लिया है और मास्क और सैनिटाइजर की कालाबाजारी और एमआरपी से ज्यादा पैसे लेने वालों के खिलाफ तुरंत शिकायत करें। शिकायत करने पर उन्हें सात साल की सजा होगी। इसी के साथ ही इटली में कोरोना वायरस से मरने वालों की संख्या बारह सौ छियासठ हो गई है। यहाँ पर इस बीमारी से कुल सत्रह हजार छह सौ साठ लोग पीड़ित हैं। पीड़ितों की संख्या के मामले में गुरुवार शाम में अब तक यहाँ दो हजार पाँच सौ सैंतालीस लोगों की बढ़ोतरी हुई है। इटली कोरोना वायरस के कहर से कराह रहा है। आप सोच रहे होंगे कि कैसे इटली में पिछले 24 घंटों में 250 लोगों की जान गई है। भारत के भी कुछ लोग इटली में फंसे हुए हैं। इनकी जांच के लिए भारत की एक मेडिकल टीम शुक्रवार को इटली पहुंच गई है। इटली में भारत के दूतावास ने कहा कि जल्द ही संदिग्धों की जांच की जाएगी। भारत सरकार की मंशा वहां फंसे भारतीयों को जल्द से जल्द वापस लाना है।
तो दोस्तों, हमारी इस रिपोर्ट से आपने अंदाजा लगा ही लिया होगा कि कोरोना वायरस कितनी भयंकर बीमारी है और अब तक पूरे देश में पैर पसार चुकी है। तो इसलिए एट लास्ट मैं आपको यही एडवाइस करूंगी कि सैनिटाइजर का यूज करें, मास्क पहने रखें और लोगों से जितनी ज्यादा हो उतनी दूरी बनाए रखें। ऐसी ही और खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें Hind Bharat News के साथ। नमस्कार।